Hey friend, welcome back to my YouTube channel. Friend, आज हम लोग समझने वाले हैं CorelDRAW के बारे में, जो कि CorelDRAW जो चैप्टर है वो आपका ADCA से ही रिलेटेड होता है, जो कि आपका DTP के कोर्सेस में आते हैं। तो आज हम लोग फ्रेंड समझेंगे ये टूल्स के बारे में। और मैंने DTP पे ऑलरेडी दो वीडियो डाल रखा है, एक का नाम ADOBE PageMaker है, एक का नाम ADOBE PHOTOSHOP है। तो आप मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन में जा कर के देख सकते हैं। तो आइए फ्रेंड शुरू करते हैं CorelDRAW के टूल्स के बारे में। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी फ्रेंड, लेकिन जब तक आप ये पूरे देखे देखोगे नहीं तब तक आपको समझ में नहीं आने वाला है। तो वीडियो थोड़ी लंबी होगी लेकिन देखना ज़रूर। तो सबसे पहले ये टूल्स के बारे में स्टार्ट लेता हूँ। तो यहाँ पे मुझे पेज नहीं दिखाई दे रहे हैं। फर्स्ट टाइम क्या होता है फ्रेंड कि जब भी आप CorelDRAW स्टार्ट लोगे तो ये आपको पेज दिखाई नहीं देंगे। तो इसके लिए आपको व्यू टैब में जाना है और यहाँ से आपको एक ऑप्शन है शो का, और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा पेज बॉर्डर का। जो ही आप पेज बॉर्डर ले लोगे तो ये पेज आपको दिखाई देगा। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये जो पहला टूल्स है पिक टूल है। ये पिक टूल का काम क्या होता है फ्रेंड, तो पेज मेकर में भी एक पॉइंटर टूल था और ये पिक टूल है, दोनों में सेम है। तो आपको सबसे पहले एक रेक्टेंगल लेना है और इस रेक्टेंगल में अगर फ्रेंड हमें कलर करना है तो इसके लिए क्या करना होगा फ्रेंड, तो इसके लिए मैं यहाँ पे इसका टूल्स का यूज करता हूँ पिक टूल का। और यहाँ पे आप अगर लेफ्ट क्लिक करोगे, देखो यहाँ पे मैं अगर इस कलर बॉक्स में लेफ्ट क्लिक कर रहा हूँ तो ये क्या हो रहा है कि इसके अंदर फील कलर आ गया ब्लू। और यदि फ्रेंड आपको बोल दिया जाए कि आप राइट क्लिक करो तो राइट क्लिक करने से क्या होगा कि लाइन का कलर होगा। तो देखो जो ही मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ तो ये लाइन का कलर हो रहा है। लाइन बहुत ही ये थोड़ा पतला दिखाई दे रहा है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे। मैं इसे थोड़ा सा बोल्ड करता हूँ। आप हेयर लाइन में जा करके यहाँ चौबीस पॉइंट्स को ले लो। देखो यहाँ पे जो ही मैं राइट क्लिक करूँगा तो वो लाइन का कलर होगा और अगर मैं लेफ्ट क्लिक करूँगा तो ये फील का कलर होगा। तो कलर कैसे ले सकते हैं फ्रेंड, आपको पता चल गया होगा। पॉइंटर टूल का एक और काम होता है कि इस रेक्टेंगल में एक बार और क्लिक करोगे तो ये आपका रोटेट का एक ट्रांसफॉर्म आपको दिखाई देगा, जिसके जरिए आप ऐसे रोटेट कर सकते हो। और अगर आपको कहीं पे भी स्क्यू करने की जरूरत होगा तो आप बीच वाले सेंटर पे ऐसे स्क्यू करके ऐसे आप मोड़ सकते हैं इस पोजीशन पे। ओके फ्रेंड, तो ये टूल्स का काम होता है इस तरह से लेना। अगर आपको रेक्टेंगल ही लेने के लिए बोला जाएगा फ्रेंड तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से अगर आपको बोला जाएगा कि दो साइड कॉर्नर को मोड़ना है तो मोड़ने के लिए यहाँ पे देखो फ्रेंड ऐसा चार कॉर्नर बने हुए हैं। अगर यहाँ पे पॉइंट्स आप लिख देते हो, जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ट्वेंटी और ट्वेंटी की जगह पर फोर्टी कर लो, थोड़ा सा ज़्यादा दिखाई देगा ये, क्योंकि इस पोजीशन का है फ्रेंड, यानी लेफ्ट का टॉप में है और ये बॉटम का राइट है। मैं इसे भी फोर्टी कर लेता हूँ। जब ही मैं एंटर बटन को प्रेस करूंगा तो दो कॉर्नर सिर्फ यहाँ पे फ्रेंड ऐसे हो जाएंगे, मतलब आप इस तरह से मोड़ सकते हैं। लेकिन क्या है फ्रेंड कि मैंने दो कॉर्नर को मोड़ा लेकिन मेरे ये पूरा मुड़ गया। तो इसके लिए क्या करना है, तो एक लॉक का ऑप्शन है फ्रेंड यहाँ पे, ये लॉक को हटा दो और उसके बाद यहाँ पे आपको लेना है फोर्टी और यहाँ पे भी एक लेना है फोर्टी। तो सिर्फ दो ही कॉर्नर मोड़ेंगे एंटर बटन प्रेस करने के बाद। देख लो एक कॉर्नर यहाँ मोड़े, अगर मैं यहाँ पे फोर्टी फाइव लिख देता हूँ या फोर्टी लिखता हूँ, यहाँ पे भी एंटर बटन दबाऊंगा। फ्रेंड आपको टाइप करने के बाद एंटर बटन जरूर दबाना है। अगर आप एंटर बटन नहीं दबाते हो, सिर्फ लिख करके छोड़ दे रहे हो, तो वो चेंज नहीं होगा। तो आप इस तरह से दो साइड कॉर्नर को मोड़ सकते हो और इस तरह से फ्रेम आप बना सकते हो। ओके फ्रेंड, ये टूल्स के बारे में समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, वो है इसका नाम शेप टूल। शेप टूल के लिए क्या करना है फ्रेंड, एक और रेक्टेंगल लेता हूँ। अगर मैं शेप टूल में डायरेक्टली क्लिक करूंगा तो यहाँ पे क्या होगा कि फोर ट्रांसफॉर्म दिखाई देंगे। आप डायरेक्टली इससे क्या कर सकते हो, ऐसे आप इसको मोड़ सकते हो, यानी इसके साइड कॉर्नर को मोड़ना है तो आप ऐसे मोड़ सकते हो और किसी कलर को भरना होगा तो आप भर भी सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, जब आप इसमें छोटा सा एक डॉट आपको दिखाई दे रहा होगा, जब ही आप इस डॉट पे जाओगे तो क्या होगा कि बहुत सारे टूल्स आपको ऐसे दिखाई देंगे। तो ये सारे टूल्स में काम क्या-क्या होते हैं फ्रेंड, हम लोग वो चीज़ समझ लेते हैं। मान लो मैंने एक रेक्टेंगल लिया और इसमें कोई कलर भरा, और यदि इस रेक्टेंगल को दो पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए बोला जाएगा तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, ये सेकेंड वाला जो टूल्स है फ्रेंड जिसका नाम है नाइफ टूल, नाइफ जिसको हम लोग चाकू को बोलते हैं, आप नाइफ टूल का यूज कर सकते हो और यहाँ पे यहाँ से यहाँ ऐसे खींच सकते हो। जो ही आप खींचोगे फ्रेंड तो ये क्या हो गया कि दो अलग-अलग पार्ट्स में आ गया, यानी इसका कलर आप अलग कर सकते हो और इसका कलर अगर आप अलग करना चाहो तो वो कर सकते हो, यानी ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो गए। तो इस तरह से फ्रेंड आप ले सकते हो। दूसरी चीज, ये टूल्स है जिसका नाम इरेजर टूल्स है। इरेजर के जरिए मैं इसे इरेज कर सकता हूँ किस टाइप से, तो मान लो इस पॉइंटर पे रखना है, यहाँ पे रखो और ऐसे ऐसे जो ही आप अंदर के तरफ जाओगे तो ये क्या हो जाएगा, ऐसे इरेज हो जाएगा। मतलब आपको ऊपर से नीचे ऐसे ऐसे करके इरेज कर सकते हो, जितने सारे चीज़ों को इरेज करना है इस टाइप से आप कर सकते हो। तो फ्रेंड ये टूल समझ में आ चुका होगा। नेक्स्ट टूल जो है उसका नाम है ये स्मग टूल। इरेजर टूल के बाद स्मग टूल। स्मग टूल का यूज क्या होता है फ्रेंड कि आप जैसे ये इरेज कर रहे हो आप इसमें बढ़ा सकते हो। तो बढ़ाना का मतलब क्या हो गया कि आप इसका साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर लो। मैं थोड़ा सा साइज इसका बढ़ा लेता हूँ, one eleven twelve thirteen, okay. अब इसको देखो ऊपर की ओर खींचोगे तो ये क्या हो रहा है, ऊपर की ओर आ जा रहा है। थोड़ा सा और भी बढ़ा लो, जितना ज़्यादा अगर नीप का साइज बढ़ाओगे उतना ही ये काफ़ी बोल्ड होता जाएगा। तो देख रहे हो कि मैं जिस प्रकार से अंदर की ओर खींच रहा था इरेज करने के लिए, आप इसमें एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो। तो जब भी आपको ऐड करना होगा तो ऐसे ऐड कर सकते हो। अगर आपको बोला जाएगा कि कोरोना का सिंबल बनाना है, ये कोरोना किस टाइप का दिखता है, तो वैसा इसके लिए मैं एक इलाइप्टिकल ले लेता हूँ, ग्रीन कलर का ले लेता हूँ। और ये कोरोना का साइज जो है वो उसको कैसे करना है, तो यहाँ देखो एक ऑप्शन जो कि स्मग टूल था, आप इस तरह से ले सकते हो। और ये क्या कोरोना स्टाइल है, अगर ये है तो मेरे कमेंट बॉक्स में जवाब ज़रूर देना, ये कैसा स्टाइल है। ओके फ्रेंड, ओके, तो आप इस तरह से फ्रेंड आप स्मग टूल का ज़रिए आप किसी भी जो शेप है उसको और भी बढ़ा सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसको रफ एंड ब्रश बोला जाता है। रफ एंड ब्रश का यूज कहाँ पे होगा, तो रफ एंड ब्रश के लिए आपको फ्रेंड एक लाइन लेना पड़ेगा और इसके लिए आपको क्या करना है, एक जैसे आप मान लो रेक्टेंगल लेना है और यहाँ रफ एंड ब्रश का टूल्स यूज करके आपको यहाँ पे क्या करना है, इसके लाइन को आप मोड़ सकते हो। देखो जो ही मैं यहाँ पे खींच रहा हूँ, जो ही मैं खींच रहा हूँ तो यहाँ पे छोटा-छोटा आपको एक बीच-बीच में कर्व लाइन दिखाई दे रहा होगा। इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा लूँ तो आपको सही से दिखाई देगा। तो नीप का पोजीशन मैं यहाँ पे बढ़ा सकता हूँ, 51 तक ले लिया। जो ही आप यहाँ से यहाँ खींचोगे तो देखो ये ऐसे मुड़ गए यहाँ पे। तो आप इस तरह से फ्रेंड आप क्या कर सकते हैं, रेक्टेंगल का जो भी कॉर्नर है जिसे आप मोड़ना चाहते हैं, जैसे मैं इस पोजीशन में मोड़ना चाहता हूँ तो मैं इस तरह से मोड़ सकता हूँ, मैं यहाँ से यहाँ रखना चाहता हूँ इस तरह से मोड़ सकता हूँ। तो आप फिजिक्स वगैरह जब सब्जेक्ट पढ़ते होगे तो उसमें भी फ्रेंड ऐसा ही कुछ होता होगा, तो ऐसा ही कुछ बनाने का होगा तो आप इस तरह से रफ एंड ब्रश टूल्स का यूज करके बना सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड फ्री ट्रांसफॉर्म टूल, जिसके जरिए आप इसको आसानी से रोटेट कर सकते हो। कितने पोजीशन रोटेट करना है या फिर डायरेक्टली आपको रोटेट करना होगा फ्रेंड, तो यहाँ पे 40 डिग्री दिया हुआ है, आप यहाँ से 45 ले लोगे तो एक्यूरेट जो 45 होगा वो आपको ऐसे नजर आ जाएंगे। तो ये फ्रेंड ये सारे टूल्स का यूज ये कंप्लीट हो चुका है, आप इसको देख लेना। और लास्ट वाला टूल्स है फ्रेंड जिसका नाम है वर्चुअल सेगमेंट डिलीट, यानी जिस किसी को भी डिलीट करना होगा तो आप बस ऐसे पकड़ के खींच देना, आप ऐसे पकड़ के खींच देना तो जितने सारे ऑब्जेक्ट होंगे वो सारे ऑब्जेक्ट आपके डिलीट हो जाएंगे। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड जिसका नाम है ये मैग्नीफायर, जिसे हम जूम बोल सकते हैं। तो जूम टूल्स करने के लिए जैसे मान लो एक रेक्टेंगल है, आप इसको जूम करके देखना चाहते हो तो आप यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक कर दो तो ये क्या आ रहा है, प्लस का साइन बता रहा है इसलिए जूम हो रहा है। यहाँ पे माइनस का साइन है फ्रेंड, आप माइनस का साइन करके उसे छोटा भी कर सकते हो। और डायरेक्टली अगर परसेंटेज बढ़ाना है तो आप यहाँ से भी बढ़ा सकते हो, 200, 400, मैं 400 ले लेता हूँ तो और भी बड़ा हो गया। और जबकि आपका नॉर्मल पेज जो होता है फ्रेंड वो आपका 100% का होता है, तो 100% ऐसा दे सकते हो। और लास्ट वाला टूल्स है इसका फ्रेंड हैंड टूल, जिसके जरिए अगर किसी भी पेज को आपको ड्रैग करके एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन की ओर ले जाना है तो आप ऐसे इस पोजीशन पे ले जा सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसका नाम बेजियर टूल्स है। इसका यूज मैं कहाँ पे करूँगा, इससे पहले ये वाला टूल्स के बारे में बता दे रहा हूँ। फ्री हैंड टूल, ये जस्ट लाइक ए पेंसिल, यानी पेंसिल जिस प्रकार से आप ड्रॉ करते हो आप इस हिसाब से इसे भी ड्रॉ कर सकते हो फ्रेंड।
तो इसका और भी कुछ खास काम नहीं है, लेकिन अगर इसमें अगर आपको एरो लगाने के लिए बोला जाएगा फ्रेंड, तो बहुत सारे लाइन का स्टाइल है, आप यहाँ पे लाइन का स्टाइल देख लेना। मान लो मुझे लाइन को डॉट स्टाइल में चाहिए तो मैं यहाँ डॉट ले सकता हूँ, और लाइन को थोड़ा सा बोल्ड और भी करना है तो और भी बोल्ड कर सकता हूँ। जैसे हेयर लाइन यहाँ पे दिया हुआ है, मैं इसे थोड़ा सा बोल्ड कर ले रहा हूँ। तो ये आपको डैश स्टाइल दिख रहे हैं। इसमें फ्रेंड मुझे इरेजर लगाना है तो बैक साइड का ये इरेजर है, तो बैक साइड में मैं ऐसे ही प्लेन छोड़ दे रहा हूँ। और अगर मुझे अब बैक साइड में ये रख लेता हूँ, मुझे ये साइड चाहिए, मुझे राइट साइड में क्या चाहिए मैं उसे क्लिक करता हूँ। तो आप इस तरह से फ्रेंड आपको कुछ ना कुछ क्लिक करके आप लाइन पे लगा सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड सेकेंड वाला बेजियर टूल्स है, इसका यूज मैं कहाँ पे करूँगा, तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं सारे को डिलीट कर लेता हूँ। Control A delete button, okay friend, control A का यूज करके आप उस चीज़ को डिलीट कर सकते हो, control A and delete, okay. या फिर आपके पास वर्चुअल सेगमेंट टूल्स भी है, आप उसका भी यूज कर सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, नेक्स्ट टूल का यूज कर सकता हूँ मैं। इसके लिए क्या करना है, बेजियर टूल्स का अगर आप क्लिक करोगे तो आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड, आपको एक बार ये ऐसे खींचना है और खींचने के बाद फिर यहाँ पे जा कर के क्लिक कर देना है। एक बार क्लिक कर दो, एक बार क्लिक कर दो, मतलब इस तरह से क्लिक कर सकते हो और किसी भी प्रकार से आप ऐसा शेप बना सकते हो। अगर फ्रेंड कुछ और भी बनाने का है तो आप यहाँ पे बेजियर टूल्स में एक बार फिर से देख लो। एक बार बेजियर टूल्स को मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ और फिर से यहाँ पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। अब क्लिक करने के बाद ये वाला फ्रेंड जो शेप टूल है, शेप टूल के जरिए बीच में कहीं पे भी ऐसे क्लिक करना है, माउस का राइट क्लिक करना है और यहाँ पे टू कर्व का ऑप्शन आएगा फ्रेंड, तो मैं यहाँ पे टू कर्व कर सकता हूँ। यहाँ से छोटा सा डॉट दिखाई दे रहे हैं तो मैं ऐसा दो डॉट ले सकता हूँ। ओके फ्रेंड, अगर एक और इस टूल्स का भी यूज करना है, मान लो इसको मैं इधर साइड की ओर रखता हूँ, इस टूल्स में भी राइट क्लिक करना है, टू कर्व का यूज करना है और इसे भी इस साइड की ओर मोड़ लेना है। तो आप इस टाइप से भी फ्रेंड मोड़ सकते हो। मैं ऐसा कुछ ले लेता हूँ। अब मुझे इसमें कलर करना है फ्रेंड, तो मैं ले लेता हूँ ब्लू कलर और इसे मान लो फ्रेंड मुझे रोटेट करना है, तो रोटेट करने के लिए क्या करना होगा, तो मुझे जाना होगा अरेंज में और यहाँ पे एक ट्रांसफॉर्म का रोटेट एक ऑप्शन है। जो ही आप रोटेट ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पे कितने डिग्री आपको रोटेट करने हैं फ्रेंड, जैसे मैं यहाँ पे 45 लिख लेता हूँ या 40 लिख लेता हूँ। जैसे 40 लिखने के बाद फ्रेंड अगर आप यहाँ लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे और अप्लाई टू डुप्लीकेट में जाओगे तो देखो इसको मैं apply to duplicate, apply to duplicate ऐसे क्लिक करते जा रहा हूँ। वाह, ये ऐसे आपके बन करके सामने आ जाएंगे। तो आप इस तरह का फ्रेमिंग फ्रेम जैसे फ्रिज, कूलर, रेफ्रिजरेटर में लगाना चाहो तो आप लगा सकते हो। तो इसका यूज क्या होता है फ्रेंड कि आप इस तरह से किसी भी शेप को बना करके कहीं पे भी इस तरह से मोड़ सकते हो। फिलहाल के लिए मैं इसे साइड में रख दे रहा हूँ क्योंकि एक और टूल्स है जिसके जरिए मैं इसमें कलर भरने के लिए आपको बताऊंगा। उसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट टूल है, बेजियर टूल्स के बाद नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, ये आर्टिस्ट मीडिया टूल। ये क्या होता है, इसमें कुछ खास नहीं है। आप सिर्फ यहाँ पे देखोगे तो बहुत सारे टूल्स दिखाई दे रहे हैं, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन है। आप किसी को भी क्लिक करके एक बार बस ऐसे करके ऐसे करके ऐसे चला दो तो देखो कि ये इसी शेप में आ गया। ऐसे करके ऐसे करके चला दो तो ये इस शेप में आ गया। तो इसमें जब भी फ्रेंड आपको इस तरह का कोई भी डेटा तैयार करना होगा तो आप कर सकते हो। बहुत सारे लोग जैसे कैंडल का यूज करते हैं तो कैंडल के टाइम में इस तरह का लाइट बर्न करने के लिए ऐसा लोग लगा देते हैं। तो आप ऐसा कुछ लगाना चाहे तो लगा सकते हैं फ्रेंड। फिलहाल के लिए मैं ऐसे करने वाला हूँ डिलीट। आप ऐसे भी डायरेक्टली आप ये पिक टूल का यूज करके सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, जब आप इसी में जाओगे तो आपको पेन टूल भी नजर आएगा। तो पेन टूल में भी कुछ खास नहीं है फ्रेंड, ऐसे आप ले सकते हो और फिर से यहाँ पे जा करके क्लिक कर दो। जिस प्रकार से मैं बनाया था आप यहाँ पे भी बना सकते हो। तो बनाने के लिए बस ऐसे क्लिक करना है, ऐसे साइड पे आप रखना चाहो तो रख सकते हो, या फिर इसे भी कहीं से भी मोड़ना चाहो तो बीच से मोड़ करके आप इसे हटा सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसी के अंदर जाओगे तो इसके अंदर एक और टूल्स मिलेगा, पॉली लाइन टूल है। मतलब एक बार ऐसे खींचो, एक बार ऐसे खींचो, एक बार ऐसे खींच दो तो ये एक प्रकार का शेप बन जाएगा। और यहाँ पे किसी भी प्रकार का कलर भर करके आप किसी का भी कलर ले सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसके अंदर जो नेक्स्ट टूल है इसका नाम है थ्री पॉइंट्स कर्व टूल। इसका मतलब क्या होगा, ये थ्री पॉइंट्स कर्व होगा। जैसे यहाँ से यहाँ खींचो और ऊपर की ओर खींच दो तो देखो ये ऐसा बन गया। यहाँ से यहाँ खींचो, राइट साइड में खींच दो तो ये कुछ ऐसे बन गया। तो इस टाइप से लाइन अगर आपको चाहिए फ्रेंड तो आप इस तरह से थ्री पॉइंट्स कर्व टूल का यूज करके लाइन आप ले सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसका नाम है इंटरैक्टिव कनेक्टर टूल। यानी किसी भी चीज़ को इंटरैक्ट करना है, मतलब मान लो कि किसी का डिस्क्रिप्शन देना है, जैसे इसका डिस्क्रिप्शन साइड में देना का है, तो यहाँ पे कुछ ऐसे इस हिसाब से आप लगा सकते हैं। साइज में इसका डायमेंशन वगैरह भी चेक कर सकते हो, क्या है क्या नहीं है, कौन से इसके साथ कनेक्टिविटी है। तो आप इस तरह से जोड़ने का भी काम कर सकते हो फ्रेंड। यहाँ तो यहाँ जोड़ लो, फिर यहाँ से यहाँ पे नोट कर लो, तो आप इस तरह से कुछ ना कुछ बना सकते हो फ्रेंड। ये बहुत ही रेयर में यूज होता है, ज़्यादा काम इसके होते नहीं है, तो लोग ऐसे भी लाइन लेकर के अपना उसको कनेक्ट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसके अंदर लास्ट वाला जो है, यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है जिसको डायमेंशन टूल बोलते हैं। अगर आपको जानना है कि मैंने जो लाइन खींच रखा है उसकी डायमेंशन क्या है, तो आपको ऐसे खींचना है और खींचने के बाद आपको पता चल जाएगा कि डायमेंशन क्या है। जैसे मैं यहाँ से खींचता हूँ और जीरो तक खींचता हूँ, यहीं तक जीरो तक खींचा फ्रेंड, डबल क्लिक करता हूँ, फिर आगे तक जाता हूँ और कहीं पे भी क्लिक कर दो। मान लो यहाँ पे क्लिक कर दिया, यहाँ पे, तो इस तरह से खींचते जाओ, ऐसा कहीं ना कहीं आपको डायमेंशन दिखाई देगा। जैसे यहाँ 3.24 दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है। तो आप जब भी आप लाइन खींचोगे तो इस तरह का डायमेंशन आपको दिखाई देगा कि जो भी लाइन आप ले रहे हो इसकी क्या डायमेंशन है। ठीक है फ्रेंड, उसके बाद नेक्स्ट टूल है, ये सब का यूज बहुत ही रेयर में होता है फ्रेंड, ज़्यादा इस पर माइंड नहीं लगाना है। सिर्फ आप बेजियर टूल्स का यूज करके आप इस तरह का जो शेप मैंने बना रखा था, आप इस तरह का शेप बना सकते हो, यही आपके लिए काफ़ी होगा। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसको बोलते हैं हम लोग स्मार्ट ड्राइंग टूल। इसका मतलब क्या है कि आप एक लाइन अगर टेढ़ा भी खींचते हो तो वो उसको सीधा कर लेगा। ओके, आप अगर लाइन ऐसा कुछ तिरछा खींच लेते हो तो ये सीधा कर लेगा। आप इस तरह का लाइन खींचते हो फ्रेंड तो ये भी लाइन को सीधा कर लेगा। बस इसका ये काम है फ्रेंड। तो आप इस तरह का स्मार्ट ड्राइंग टूल का यूज करके आप इस तरह का टूल्स यूज कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैं इसे भी हटा देता हूँ। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड रेक्टेंगल टूल। रेक्टेंगल में जो ही आप जाओगे तो रेक्टेंगल के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। रेक्टेंगल टूल ले सकते हो। इसी के अंदर एक और रेक्टेंगल है जिसमें आप क्या कर सकते हो, एक बार ऐसे पकड़ के खींचो यहाँ से और ऊपर या नीचे साइड की ओर खींचो तो एक रेक्टेंगल ऐसे भी बन जाएंगे। अगर थोड़ा सा मैं तिरछा लेता हूँ और इस टाइप से खींचता हूँ तो इस टाइप का रेक्टेंगल बन जाएंगे। तो ऐसे भी हम लोग एक रेक्टेंगल फ्रेंड ले सकते हैं। उसी प्रकार फ्रेंड यहाँ पे भी इलाइप्टिकल में भी वही चीज़ है, एक इलाइप्टिकल ले लो और सेकंड वाला इलाइप्टिकल में एक बार ऐसे खींचो और जब भी आप खींचोगे तो बीच से ही, बीच सेंटर से, मान लो ये हमारा लाइन का सेंटर है, मैं यहाँ से यहाँ तक खींचूंगा, दोनों साइड खींचूंगा तो बराबर बराबर ये डिवाइड हो जाएगा। तो आप इस तरह का यूज कर सकते हो थ्री पॉइंट्स इलाइप्स टूल और ऊपर था friend three points rectangle tool, ये टूल्स का यूज कर सकते हो। उसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट टूल है जिसका नाम है, जब आप इसमें जाओगे फ्रेंड तो ये फर्स्ट वाला जो आपको दिखाई दे रहा है ग्राफ पेपर टूल, इसका यूज कैसे किया जाता है वो मैं आपको बताता हूँ। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड, जो कि आप पजल वगैरह जैसे आप इसमें यूज करते होगे तो सारे पजल्स में भी इसका यूज किया जाता है। तो इसके लिए मैं इसे क्लिक करने वाला हूँ। ओके, ऐसे खींचता हूँ। खींचने के बाद फ्रेंड क्या करना है, आपको एक पिक्चर लेना है। तो पिक्चर लेने के लिए क्या करना होगा, फाइल का इंपोर्ट एक ऑप्शन है, उस पर जाना है इंपोर्ट में और डायरेक्टली कंप्यूटर का ड्राइव खुल जाएगा। आप किसी भी एक पिक्चर को ले करके जो ही आप इंपोर्ट बटन को क्लिक करोगे तो क्या हो जाएगा, पिक्चर यहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड। तो मैं क्लिक करता हूँ और इसे मैं खींचता हूँ, इसी के बराबर मैं खींच लेता हूँ ताकि ज़्यादा दिक्कत ना हो। चलो थोड़ा सा नीचे की ओर खींचना ही पड़ेगा। ओके फ्रेंड, ये पिक्चर आ गए हैं फ्रेंड। थोड़ा सा मैं हैंड टूल का यूज कर लेता हूँ, इसे नीचे करता हूँ और जो भी मैंने पिक्चर ले रखे हैं इसको साइड करता हूँ।
ओके फ्रेंड, साइड करने के बाद आपको करना क्या है, एक ऑप्शन है फ्रेंड जिसमें आपको जाना होगा जिसका नाम है इफेक्ट। इफेक्ट में आकर के पावर क्लिप को क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करना है फ्रेंड प्लेस इनसाइड कंटेनर। जो ही आप इसको क्लिक करके इस फिगर को क्लिक करोगे ग्राफ पेपर पे तो ये फिगर फ्रेंड इसमें ऐड हो गए। अब इसको क्या करना है फ्रेंड, अरेंज का एक ऑप्शन है अनग्रुप का। जो ही आप अनग्रुप कर दोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये अलग-अलग अनग्रुप हो जाएंगे। देखो ये साइड हो गया, ये साइड हो गया। तो पजल में फ्रेंड क्या होता है कि हम लोगों को ये जोड़ने के लिए बोला जाता है कि आप इस तरह से फेस ऐड कर लो। तो लोग क्या करते हैं, एक दूसरे से साइड साइड ऐसे कर लेते हैं, ये इधर कर देंगे, ये इधर कर लेंगे, ये इधर कर लेंगे, और इसे बोला जाएगा कि ये फ्रेम को जोड़ लो। तो ऐसे जोड़ने के लिए आपको बताया जाता है friend. Okay friend, next tools है, इसका नाम है आपका पॉलीगोनल टूल। इस टूल्स का यूज कैसे किया जाएगा, तो ये टूल्स का यूज फिलहाल के लिए दो है, वो क्या है वो देखिए। जो ही आप यहाँ पे जा कर के पॉलीगोनल को ऐसे खींचते हो, खींचने के बाद फ्रेंड यहाँ पे फाइव कॉर्नर दिखाई दे रहे हैं। मैं यहाँ पे फाइव की जगह पर थोड़ा सा ज़्यादा ले लेता हूँ, फिफ्टीन ले लेता हूँ, एंटर बटन दबाता हूँ तो फिफ्टीन में फ्रेंड ऐसा आ गया। अब ज़रूरी नहीं है आप फोर्टी भी ले सकते हो, फिफ्टी भी ले सकते हो। और ये वाला शेप टूल का यूज करना है फ्रेंड, और किसी भी एक नोड को क्लिक करके बस अंदर की ओर घुमाओ, घुमाओ, पूरा घुमाओ, पूरा घुमाओ, पूरा घुमाओ, पूरा घुमाओ, और घुमाते घुमाते छोड़ दो उसको। अब यहाँ से जा करके लेफ्ट क्लिक करके कलर कर दो। अब देखो फ्रेंड कुछ यहाँ पे डिजाइन आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो आप फ्रेंड है ना बहुत ही ब्यूटीफुल। तो आप इस तरह से क्या कर सकते हो, इस तरह का फ्रेम जब भी बनाना चाहते हो आप बना सकते हो। बहुत सारे चीज़ है, जैसे फिर से मैं बताता हूँ आपको, इसको खींचना है और मैं यहाँ पे ले लेता हूँ फिलहाल के लिए फिफ्टी, और आपको क्या करना है, एंटर बटन को प्रेस करना है। तो आप इस तरह का बहुत सारे देख रहे होगे। आपको किसी भी एक नोड को सिलेक्ट करना है और ऐसे अंदर की ओर, अंदर की ओर खींचना है फ्रेंड, अंदर की ओर खींचना है, और इसको खींचते खींचते थोड़ा सा बड़ा कर दो फ्रेंड और इसमें कलर कर दो। किसी भी एक कलर को क्लिक करोगे, इसका साइज अगर बड़ा करोगे तो देखो कितना बेहतरीन बन जाएगा। थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ ताकि मैं आसानी से आपको दिखा सकूँ ये जो फ्रेम बना वो किस टाइप का फ्रेम बना है ना, बहुत ही अट्रैक्टिव। तो आप इस तरह से ले सकते हो। मैं थोड़ा सा येलो कलर कर दे रहा हूँ, मैं ग्रीन कर दे रहा हूँ, तो आपको अच्छी तरह से दिखाई देगा कि ये पिक्चर मैंने कैसे बनाया है। तो आप फ्रेंड इस तरह का कोई भी फ्लावर डिजाइन वगैरह करना चाहो तो आप ऐसे कर सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, यहाँ पे इसी के अंदर पॉलीगोनल में ही जाओगे तो एक ऑप्शन है फ्रेंड, डबल क्लिक आपको करना है इस पॉलीगोनल पे, और पॉलीगोनल पे डबल क्लिक करने के बाद एक फीचर खुलेगा जिसमें पॉलीगोनल एल एज स्टार लिखा हुआ है। आप इसको क्लिक करके ओके बटन दबा सकते हो, और जो ही आप ये स्टार को खींचोगे तो ये देखो ये पॉलीगोनल में स्टार आ गए। अब इसका काम क्या है फ्रेंड, कि जब भी आप यहाँ से ये लोगे शेप टूल, तो शेप टूल में क्या करना है फ्रेंड कि एक जो ऑप्शन है यहाँ पे डबल क्लिक करना है तो आपको इस तरह का दिखाई देगा नोज़। इस नोज़ को अंदर की ओर मैं जब ले जा रहा हूँ तो ये कुछ ऐसे घूम जा रहा है। मैं चाहता हूँ कि मैं एक स्टार बनाऊँ जिसमें एक आपने चैनल नाम सुना होगा स्टार उत्सव का, तो उसके लिए क्या करना है फ्रेंड, आपको इसको लेने के बाद एक ऑप्शन को क्लिक करना है जिसका नाम है कन्वर्ट टू कर्व्स। तो आपको अरेंज टैब में जाकर के कन्वर्ट टू कर्व्स का यूज करना है और इसे क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से ऐसे लेना है, ऐसे क्लिक करना है, डबल क्लिक, और उसके बाद इसको फ्रेंड सिर्फ इसे खींचोगे तो ये कुछ ऐसे टाइप हो जाएंगे, ऐसे खींचा जाएंगे। तो सिर्फ जिस नोज को आपको खींचना है फ्रेंड आप ऐसे खींच सकते हो। और मान लो मुझे यहाँ पे इसको ऊपर की ओर ले जाना है तो मैं टू कर्व का यूज करूंगा और इसे बीच साइड में ऊपर की ओर ऐसे ले जा सकता हूँ, या फिर डायरेक्टली नोज का यूज करके मैं इसे डायरेक्टली ऊपर की ओर कर दूंगा तो ये ऊपर की ओर आ जाएंगे। तो फ्रेंड इस तरह का स्टार उत्सव का पहले एक दिया हुआ रहता था चैनल, जो कि अब लोगो चेंज हो गया, तो आप ऐसा भी ले सकते हो। बहुत सारे चीज़ है फ्रेंड, आप ऐसे बना सकते हो नोज का यूज करके। नेक्स्ट टूल है, इसी के अंदर आओगे फ्रेंड तो यहाँ पे स्पाइरल इसका नाम है। इस स्पाइरल का भी यूज करके एक आप फ्रेमिंग तैयार कर सकते हैं। तो मैं छोटा सा स्पाइरल लेता हूँ, ओके। इसे फ्रेंड डुप्लीकेट करना है, कंट्रोल डी बटन दबाना है, आप ऐसे ले लो और इसको जस्ट अपोजिट करना है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है, ये देख पा रहे हो आप, left to right mirror button, आप ऐसा कर लो। देखो ये अपोजिट साइड में चेंज हो गया। अब इसे सेलेक्ट करना है, इसे भी कंट्रोल के साथ डी बटन को प्रेस करना है। जो ही आप कंट्रोल के साथ डी बटन दबाओगे तो ये डुप्लीकेट हो जाएंगे। इसको मैं थोड़ा सा ऊपर रखता हूँ। ये पूरे को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल के साथ डी बटन दबाना है। आप ऐसे यूज कर सकते हो, ऊपर साइड में इसे रख दो। ऐसे जस्ट अपोजिट साइड फ्रेंड घुमाना है तो ये वाला मिरर बटन है, आप यहाँ पे क्लिक कर दो तो ये जस्ट अपोजिट हो गया। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, यहाँ से मैंने बताया था स्मार्ट ड्राइंग टूल, आप इस तरह का स्मार्ट ड्राइंग टूल का यूज करके ऐसे खींच सकते हैं। ऐसे मैंने खींच लिया, अब इसे छोड़ दो, ये तो लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है। आपको क्या करना है, यहाँ पे एक शेप टूल का यूज करना है, बीच में क्लिक करना है ऐसे, और इसको ऐसे इस टाइप से बनाना है फ्रेंड, ऐसे। ओके, मैंने बना लिया। अब इसका साइज छोटा करना है तो आप साइज छोटा कर सकते हो, या फिर डायरेक्टली इस तरह का भी ले सकते हो फ्रेंड। नोज टूल जो मैंने बताया थे ये वाला भी आप बेजियर टूल्स का भी यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे यहाँ पे ऐसे बेजियर टूल ले लिया। अब मुझे इसको राइट क्लिक टू कर्व का यूज कर दूंगा। टू कर्व ऑलरेडी हो चुका है, मैं इसे बस अंदर की ओर ले लेता हूँ।
ये अंदर की ओर इस टाइप से। ओके फ्रेंड, अब मुझे इस चीज़ को घुमाना है तो मैं ये पूरे को सिलेक्ट करता हूँ, एक ग्रुप बना लेता हूँ। अरेंज में एक ऑप्शन है ग्रुप का, ग्रुप का यूज जो ही आप कर लोगे तो इस तरह का ग्रुप तैयार हो गया। अब इसे घुमाना है फ्रेंड तो आपको क्या करना है, अरेंज में एक ऑप्शन है जिसका नाम ट्रांसफॉर्म है, आप रोटेट का यूज करो। यहाँ पे भी 45 डिग्री दे दो और लास्ट वाले सेल को क्लिक करके आप अप्लाई टू डुप्लीकेट को क्लिक करो। ठीक है, अब ये बहुत ज़्यादा चिपका हुआ दिख रहा है तो फर्स्ट वाले को क्लिक करना है, आपको डिलीट करना है। सेकेंड वाले को क्लिक करना है, 45 डिग्री लास्ट वाले को क्लिक करना है, apply to duplicate, apply to duplicate, apply to duplicate, ऐसे ऐसे आप बना सकते हैं इस टाइप से फ्रेंड। तो आप थोड़ा सा और भी डिस्टेंस बना लोगे क्योंकि 45 डिग्री में सही से बन नहीं पा रहे हैं, तो 45 के जगह पर मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ 50। आप 50 रखने के बाद लास्ट कॉर्नर को क्लिक करो, अप्लाई टू डुप्लीकेट। थोड़ा 50 में भी नहीं हो रहा है तो यहाँ पे मुझे 60 अब लेना ही पड़ेगा, 60 या 65। अप्लाई टू डुप्लीकेट, ये थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन हो गया और आप इस तरह का ले सकते हैं। थोड़ा सा और भी घुमा लेता हूँ, दो तीन बार, चार बार ऐसे। तो आप इस तरह का फ्रेमिंग तैयार कर सकते हो। और इसका कलर भरना होगा तो बस आप राइट क्लिक कर दो, क्योंकि राइट क्लिक से लाइन का कलर होता है, आप इस तरह से लाइन का कलर ले सकते हो। नेक्स्ट टूल है friend shape tool. Shape tool में बहुत सारे शेप आते हैं तो आप शेप टूल ऐसे ले सकते हो। जैसे यहाँ पे जाओगे, आप क्लिक करोगे यहाँ बेसिक शेप में, तो साइड में यहाँ पे भी बहुत सारे ऑप्शन खुलेंगे। तो आप किसी भी एक ऑप्शन को क्लिक करके, जैसे मुझे डोनट यूज करना है तो मैं यहाँ पे डोनट का यूज कर सकता हूँ। और यहाँ पे फिर से क्लिक करते हो फ्रेंड, लास्ट वाला एरो को क्लिक करते हो एरो शेप में, तो बहुत सारे यहाँ पे एरो दिखाई देंगे। आपको किस टाइप का एरो लेना है तो आप यहाँ से एरो शेप का यूज कर सकते हो। कुछ ऐसे भी शेप हैं फ्रेंड जिसमें आपको ये वाला दिखाई दे रहा है जिसका नाम फॉलो चार्ट है। तो फॉलो चार्ट में ये हम लोगों माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम लोगों ने पढ़ा था, तो आप इस तरह का भी शेप यूज करके इस तरह का ड्राइंग तैयार कर सकते हो। और भी बहुत सारा है, जैसे एक स्टार है तो स्टार शेप में भी बहुत सारे स्टार होंगे, तो आप इस तरह का जैसे किसी ऑफर से रिलेटेड स्टार बनाना है तो आप इस तरह से ऑफर का रिलेटेड का स्टार ऐसे बना सकते हो। मुझे यहाँ पे कुछ लिखना होगा तो मैं लिख भी सकता हूँ। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसी के अंदर एक इसमें कॉल आउट्स, इसका मतलब क्या हो गया कि अगर आप किसी प्रकार का पिक्चर लेते हो और उस पर कुछ कमेंट लाइन लगाना चाहते हो तो आप इसका पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिख सकते हो। इसका बस ये काम है फ्रेंड। नेक्स्ट टूल है friend text tool. Text tool का काम कहाँ पे होगा, तो टेक्स्ट टूल का काम आप इसमें लिख सकते हो। जैसे एग्जाम्पल फोर, यहाँ पे मैंने अगर ऐसे खींचा, जैसे पेंट एप्लीकेशन में हम लोगों ने खींचा था, खींचोगे तो ये पूरा का पूरा इस तरह से फ्रेम बन जाएगा। आप इसमें क्या कर सकते हो, नोट्स बना सकते हैं। लेकिन मुझे अगर डायरेक्टली वर्ड आर्ट स्टाइल बनाना है तो मैं खींचूंगा नहीं बल्कि सिर्फ क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड अगर यहाँ से साइज बढ़ाना है तो साइज बढ़ा लो। मुझे यहाँ पे किसी भी प्रकार से टाइप करना है तो मैं यहाँ पे टाइप कर सकता हूँ। और टाइप करने के बाद फ्रेंड आप यहाँ से ऐसे भी इसका साइज बड़ा छोटा कर सकते हैं।
ओके फ्रेंड, अगर आपको फ्रेंड इसमें बोल दिया जाए कि आप इसमें शैडो लो, तो देखो ये वाला जो ऑप्शन है ये शैडो का इंटरेक्टिव ड्रॉप शैडो टूल, आप इसका यूज कर लो। और जैसे ही आप इसमें आप कहीं पे भी जा करके ऐसे ले लोगे तो ये देखेगा बैक साइड में ऐसा शैडो तैयार हो जाएगा। तो मैं ऐसे ले लेता हूँ, ये हल्का सा शैडो ऐसे बन गया फ्रेंड। आपको शैडो दिखाई दे रहा होगा तो कमेंट हमें ज़रूर करना। उसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट टूल है, इसी के अंदर जाओगे तो इस टूल्स का नाम है इंटरेक्टिव ब्लेंड टूल। ये कहाँ पे यूज करोगे फ्रेंड, तो जैसे मान लो कि आपको एक किसी का फ्रेम बनाना है तो मैं यहाँ पे दो रेक्टेंगल ले लेता हूँ। एक रेक्टेंगल मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ओके, या फिर डायरेक्टली भी अगर लेना चाहो तो आप यहाँ से ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फिलहाल के लिए जितने भी ये, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। एक अगर आप फ्रेंड रेक्टेंगल लेते हो और एक दूसरी जगह पे रेक्टेंगल लेते हो तो सेम रेक्टेंगल लेना है फ्रेंड, तो इसके लिए मुझे कुछ ये बनाना पड़ेगा। तो इसका कंट्रोल डी बटन को प्रेस करता हूँ, ये डुप्लीकेट आ गए। और यहाँ पे क्या करना है, जब आप इस टूल्स को क्लिक करोगे और यहाँ से यहाँ तक खींचोगे तो देखो ये ढेर सारे रेक्टेंगल आ गए। इसे कम करना है तो कम करने के लिए ऐसे मैं कम कर सकता हूँ, तो कम करने के लिए मैं इस तरह का ले सकता हूँ। तो थोड़ा सा साइज कम कर लो, कम कर लो, कम कर लो, देखो यहाँ पे चार बन गए। इस तरह से बना सकते हो। तो मान लो फ्रेंड मुझे एक फ्रेमिंग तैयार करने हैं तो मैं फ्रेम तैयार कर सकता हूँ। कैसे तैयार होगा वो देखो। एक ऐसे रेक्टेंगल लेना है, जैसे आपको पता होगा कि जो भी एल्बम होते हैं, जो भी कैमरा का जो रील होता है उस टाइप का पिक्चर बनाने का है, तो आप ऐसा बना सकते हैं। मैं यहाँ पे कर लेता हूँ ब्लैक कलर और मुझे यहाँ पे खींचना है फ्रेंड एक छोटा सा वाइट कलर का रेक्टेंगल, तो मैं वाइट को क्लिक करता हूँ और इसी को मैं ले लेता हूँ कंट्रोल डी के साथ में डुप्लीकेट और इसे मैं रखता हूँ यहाँ पे। ओके, अब इस टूल्स का यूज करना है जिसका नाम इंटरैक्टिव ब्लेंड टूल है। आपको इस रेक्टेंगल से इस रेक्टेंगल पे खींचना है। ओके, खींचने के बाद आपको इसे कम करना है, तो मैं यहाँ पे कम कर लेता हूँ। ओके ओके ओके, चलो ये हो गया फ्रेंड। और फिर से ऐसा ही अगर आपको टूल्स डुप्लीकेट चाहिए तो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ सिर्फ इसे, और सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल के साथ में डी बटन को प्रेस करता हूँ तो ये डुप्लीकेट आ गए। मैं यहाँ पे भी इसको रख लेता हूँ ऐसे, और मुझे यहाँ पे भी एक बड़ा सा एक रेक्टेंगल चाहिए तो मैं ये बड़ा सा रेक्टेंगल ले लेता हूँ वाइट कलर का। ओके, और यहाँ पे भी फ्रेंड कंट्रोल के साथ डी बटन को प्रेस करना पड़ेगा क्योंकि आपको डुप्लीकेट रेक्टेंगल चाहिए। और यहाँ से भी मैं एक इंटरैक्टिव ब्लेंड टूल का यूज करता हूँ और यहाँ से यहाँ तक रखता हूँ, और इसे भी मुझे कम करना पड़ेगा। तो यहाँ ट्वेंटी जो दिखाई दे रहा है इसे मैं कम कर ले रहा हूँ।
ओके ओके, देखो फ्रेंड इस तरह के एल्बम तैयार हो गए। तो आप ऐसे एल्बम बनाना चाहो तो बना सकते हो। अब मुझे इस एल्बम में पिक्चर रखना है, तो पिक्चर कैसे रखा जाएगा? तो यहाँ पे फ्रेंड ये जो ऑप्शन है अनग्रुप है, ये बहुत सारे ग्रुप हो गए हैं, तो मुझे इसको ब्रेक करना पड़ेगा। मैं इसे ब्रेक कर लेता हूँ, कुछ इसे भी ब्रेक करना होगा। ओके, अलग-अलग रेक्टेंगल हो जाने चाहिए। और मुझे यहाँ पे पिक्चर लेना है, तो पिक्चर लेने के लिए फ्रेंड क्या करना है, फाइल का आपको इम्पोर्ट ऑप्शन में जाना है और यहाँ से पिक्चर लो, इम्पोर्ट। यहाँ से मैं एक पिक्चर ले लेता हूँ, वन। ओके, फिर से फाइल का इम्पोर्ट में चलता हूँ और यहाँ से दूसरा पिक को उठाता हूँ। ये दो पिक्चर हो गए, क्योंकि मेरे पास रेक्टेंगल पाँच है फ्रेंड, तो मुझे पाँच पिक्चर लेना ही पड़ेगा। तो फाइल का इम्पोर्ट में चलता हूँ और कुछ और पिक्चर ले लेता हूँ, थ्री, ऐसे थोड़ा सा खींचना पड़ेगा। मान लो फ्रेंड मुझे थ्री पिक्चर को ही इसमें सेट करना है, तो आपको क्या करना है, इसे क्लिक करना है और एक ऑप्शन है फ्रेंड जिसका नाम है इफेक्ट में power clip place inside container और एक यहाँ पे क्रिएट रोल ओवर। तो चलो पावर क्लिप का ही यूज करते हैं, प्लेस इनसाइड कंटेनर, इसको क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो ये फोटो आ गया। फिर इस फोटो को क्लिक करो और यहाँ पे जाना है इफेक्ट में प्लेस इनसाइड कंटेनर, इसे क्लिक कर दो, यहाँ आ जाएगा। इसे क्लिक करो और यहाँ पे भी आपको जाना है प्लेस इनसाइड कंटेनर, जो ही यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो ये पिक्चर इस तरह से आ जाएंगे फ्रेंड। दो और भी बचे हुए हैं तो मैं इस तरह का भी ले सकता हूँ। तो फिर से मुझे जाना पड़ेगा फाइल का इम्पोर्ट में, इसी दूसरे पिक्चर को क्लिक करना है, इम्पोर्ट का यूज करना है। एक और पिक्चर ले लेता हूँ, लास्ट पिक्चर जो बचे हुए हैं, यहाँ पे भी इम्पोर्ट में जाऊँगा और इस तरह का पिक्चर लेकर के इम्पोर्ट का यूज करूँगा। अब इसे भी सेट करना है फ्रेंड, तो आप इसे क्लिक करो और यहाँ इफेक्ट में पावर क्लिप में प्लेस इनसाइड कंटेनर को क्लिक करके क्लिक कर दो, ये आ गए। अब इसे भी क्लिक करना है फ्रेंड, तो यहाँ पे भी आपको आना है पावर क्लिप में प्लेस इनसाइड कंटेनर को क्लिक कर दो, तो ये इस तरह का फ्रेम बन गया फ्रेंड। तो आपको इस तरह का बनाना होगा तो आप ऐसे बना सकते हैं। इसका साइज भी अगर छोटा करना है फ्रेंड तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, अरेंज में ग्रुप का यूज करके इसका साइज को भी छोटा कर दोगे तो और भी बेहतर ये दिखाई देंगे, क्योंकि ये ज़्यादा बोल्ड दिखाई दे रहा है। और ये वाला भी ऐसे ही कुछ दिख रहा है, तो मैं इसे भी सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसे मैं भी ग्रुप कर दे रहा हूँ। इसे भी साइज करता हूँ छोटा और इसे खींच लेता हूँ ऐसे। तो आप देख पा रहे हैं फ्रेंड कि इस तरह का एल्बम जो बनाया जाता है वो कुछ इसी प्रकार से बनाया जाता है। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसका नाम है एक डिस्टॉर्शन टूल्स, इसका यूज़ कहाँ पे होगा वो देखो, ये कुछ खास इम्पोर्टेंट नहीं है। तो आपको डिस्टॉर्शन टूल का यूज़ करने के लिए जैसे मुझे एक रेक्टेंगल तो लेना ही पड़ेगा और यहाँ पे डिस्टॉर्शन टूल का यूज़ करके इसको खींचो। अब देखो ये कुछ ऐसे बन रहा है, कुछ ऐसे बन रहा है, कुछ ऐसे बन रहा है, तो ये पता नहीं चल पा रहा है फ्रेंड कि ये बना क्या। तो इससे बढ़िया है कि इसके लिए आप पॉलीगोनल का यूज करो। तो मैं यहाँ पे ढूंढता हूँ पॉलीगोनल कहाँ पे दिखाई दे रहे थे, तो ये पॉलीगोनल का यूज करना है फ्रेंड। तो पॉलीगोनल में मुझे स्टार दिखाई दे रहा है, स्टार में भी काम हो सकता है। तो आपको इसका क्लिक करना है और ऐसे अंदर की ओर खींचना है, अंदर की ओर खींचो, अंदर की ओर खींचो। तो इस तरह का फ्रेंड अगर कुछ बनाने का होगा और इस तरह का क्लिक करने का होगा तो आप ऐसे भी क्लिक कर सकते हो। अगर पॉलीगोनल का यूज फ्रेंड डायरेक्टली करते हो तो वो भी ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। जैसे ये स्टार आ जा रहा है तो मुझे पॉलीगोनल ही चाहिए, तो डबल क्लिक करूँगा मैं और पॉलीगोनल का ही यूज करके ओके बटन दबाऊंगा और उसके बाद मैं पॉलीगोनल लूँगा। उसके बाद फ्रेंड इसका यूज करना है और इसे भी उसी टाइप से खींचना है। तो ये कुछ इस टाइप से अगर बनाने होंगे फ्रेंड तो आप ऐसे बना सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे मैजिक टाइप से अगर कुछ बनाने का होगा, कुछ लाइटिंग इफेक्ट देने का होगा तो कहीं पे भी इस तरह का बना सकते हैं। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसी के अंदर जब जाओगे तो ये शैडो है। शैडो के बारे में जैसे मुझे मान लो कि इसमें शैडो लगाने हैं तो आप इस शैडो का यूज करके ऐसे बस खींच दोगे तो आपको खींचना किधर की ओर है वो खींच लेना और इस तरह से शैडो आएंगे। ये तभी दिखाई देंगे फ्रेंड जब आप कलर करोगे। तो मैं यहाँ ब्लू कलर ले लेता हूँ, तो यहाँ पे देखो कि इस तरह का शैडो आ गया। इस शैडो को मुझे अंदर की ओर लेना है तो मैं अंदर की ओर ले लूँगा तो अंदर की ओर शैडो बन जाएगा। तो ऐसे शैडो आप बना सकते हो। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसके अंदर इसको टूल्स को इंटरेक्टिव इनवेलप टूल, यानी फ्रेंड जब भी आप इस स्टार को या फिर टेक्स्ट को किसी को भी अगर आप इनवेलप लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। तो इसमें जो भी आपको नोड दिखाई दे रहे हैं इस नोड्स को पकड़ के खींचने का होता है। तो चलो मैं इसको थोड़ा सा ऐसे बाहर की ओर खींचता हूँ, खींच करके छोड़ दो तो ये कुछ ऐसे बन जाएंगे। उसी प्रकार टेक्स्ट में अगर ऐसा काम करना होगा तो आप कर सकते हैं। मान लो मुझे यहाँ पे अपना नाम टाइप करना है, मैं नाम टाइप कर लिया। इसको थोड़ा सा बड़ा अगर करना होगा तो आप ऐसे बड़ा कर सकते हो साइज को। और जो यहाँ से जो ही मैं खींचता हूँ, ऐसे पकड़ के खींचता हूँ इस नोड को, तो ये कुछ ऐसे बन जाएंगे, इस टाइप से कुछ ऐसे बन जाएंगे। तो यानी इसका किसी का भी डायरेक्शन अगर चेंज करना होगा फ्रेंड तो आप ऐसे डायरेक्शन चेंज करके इस तरह से चीज़ को बना सकते हो आप। ओके, इसके अलावा नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसका इंटरेक्टिव एक्सट्रूड रोलअप है। तो एक्सट्रूड रोलअप में भी आप शैडो स्टाइल कर सकते हो, लेकिन ये शैडो नहीं बनेगा फ्रेंड, बल्कि ये डेप्थ तैयार होगा। तो डेप्थ कैसे बनाएंगे वो देखो। मैं यहाँ पे अपना नाम टाइप करता हूँ और मुझे इस चीज़ को मुझे इस चीज़ का ये आपको साइड का डेप्थ निकालना तो इसे क्लिक करना है और इसको अंदर की ओर खींचना है। मैं ऐसे खींच लेता हूँ। तो देखो ये कुछ ऐसे आ गए। अभी क्योंकि ब्लैक में ब्लैक कलर है इसलिए दिख नहीं रहा है, तो आपको यहाँ पे जा कर के कलर भरना है फ्रेंड सेकेंड वाले में। तो मैं ब्लैक की जगह पर अगर मैं ग्रीन ले लेता हूँ तो बैक साइड में मुझे इस टाइप से ग्रीन दिखाई देंगे। अगर मुझे रेड लेना है तो रेड ले सकते हैं, ऐसे हम ले सकते हैं। दो अलग अलग कलर चूज करना होगा फ्रेंड, तो आप इस तरह से भी स्टाइल का कलर ले सकते हो, रेड ब्लैक का मिक्स कर सकते हो। तो इसमें आपका इस तरह का सॉलिड फील तो नहीं होता है, लेकिन आप बोल सकते हो कि इस तरह का मिक्सअप कलर आप बना सकते हो। तो आप इस तरह का नाम अगर देना चाहो तो दे सकते हो। और अलग-अलग दो चीज़ करना है तो आप इस तरह का शेप टूल का यूज करके आप इस चीज़ को अलग-अलग खींच भी सकते हो। जैसे यू नीचे करना है, आर ऊपर करना है, तो मैं आर को भी ऊपर कर सकता हूँ। ए को नीचे साइड की ओर लाना है, मुझे यहाँ पे लाना है तो मैं ऐसे ला सकता हूँ। जे को मुझे इस स्टाइल में रखना है तो मैं इस स्टाइल में ऐसे भी रख सकता हूँ। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, इसमें इंटरेक्टिव ट्रांसपेरेंसी टूल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल्स है फ्रेंड। जैसे ही आप एक रेक्टेंगल लेते हो, मान लो कि मैं इसके ऊपर रेक्टेंगल लेता हूँ और रेड कलर का फिल कर दे रहा हूँ, तो बैक साइड का पोर्शन तो ढक गया फ्रेंड। इसे ट्रांसपेरेंसी करना है, मतलब ये अंदर के पोर्शन को भी थोड़ा बहुत देखना है, तो लास्ट वाले टूल्स का आपको यूज करना है। जो ही आप यहाँ पे यूज कर दोगे और ऐसे खींचोगे तो देखो कि अंदर की ओर जो है वो आधा चीज खुल गया। आप इस तरह का देख पा रहे हो कि बैक साइड का ट्रांसपेरेंसी हो गया। और थोड़ा सा और भी अगर थोड़ा बढ़ा देते हो, जैसे मान लो मैं इसको यहाँ तक रखता हूँ और इसको खींचता हूँ ऐसे, मतलब एक ही बार एक ही टाइम्स खींचना पड़ेगा जितना आप खींच सकते हो। तो ये बैक साइड का जो भी ट्रांसपेरेंसी है वो आपको सही ढंग से दिखाई देगा। आप इसे बड़ा करके भी देख सकते हैं ऐसे। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड जिसका नाम है आई ड्रॉपर टूल। तो आई ड्रॉपर में ज़्यादा कुछ खास काम नहीं होता है। तो मान लो मुझे एक रेक्टेंगल में कलर भरना है, तो जैसे इसका जो भी कलर है मुझे वैसा कलर चाहिए, तो आई ड्रॉपर टूल को यहाँ पे क्लिक कर दो। यहाँ रेड कलर आई ड्रॉपर में आ गया। और कहीं पे भी फील करना है फ्रेंड तो यहाँ पे पेंट बकेट टूल दिया हुआ है, आप इसको क्लिक कर दो तो ये रेड कलर हो जाएंगे। अगर आप ग्रीन यहाँ पे दिखेगा तो ग्रीन कलर का लेना चाहोगे तो ग्रीन आ जाएगा। नेक्स्ट टूल है फ्रेंड, ये ये लाइन टूल है। मतलब अगर आपको बोला जाएगा कि लाइन का कलर करो तो मैंने फर्स्ट टाइम ही बताया था कि आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक से क्या होता है, सिर्फ लाइन का कलर होता है। तो मैं यहाँ थोड़ा बोल्ड करके दिखाता हूँ। राइट क्लिक करो तो लाइन का कलर, लेफ्ट क्लिक करो तो ये फील का कलर होता है। तो आप कलर अगर लेना यहाँ से भी चाहते हो तो आप क्लिक कर सकते हो यहाँ से, और डायरेक्टली ये कलर का बॉक्स खुल जाएगा, आप कलर बना लो, ओके बटन दबा दो तो ऐसा कलर आ जाएगा। और अगर लाइन को बोल्ड या ये कम करना है, थिन लाइन या बोल्ड लाइन करना है, तो आप यहाँ से भी डायरेक्टली सिंगल सिंगल करके ऐसे बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो। और ये वाला फ्रेंड फील्ड टूल है जो कि मैं बताया था कि यहाँ से भी फील्ड आप ले सकते हो। और यहाँ से भी अगर लेना है तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन है फ्रेंड। जैसे मुझे पैटर्न टाइप लेना है तो पैटर्न को क्लिक करूँगा, पैटर्न में जो ही जाऊँगा तो यहाँ पे पैटर्न का एक बॉक्स खुल जाएगा और इसे मुझे कुछ कलर चाहिए तो मैं यहाँ पे कलर ले सकता हूँ। बस ओके बटन दबा दो, इस तरह के अंदर के चीज़ आ जाएँगे। और भी यहाँ पे देखना है फ्रेंड कि कुछ इस टाइप से आ, मुझे टू कलर का मिक्स करना है तो मैं यहाँ पे लाइनर लूँगा या फिर रेडियल लूँगा, तो इस टाइप का कलर आप ले सकते हो। जो ही ओके बटन दबाओगे तो इस तरह का भी कलर आ जाएगा। और सबसे लास्ट वाला टूल्स है फ्रेंड, जो कि ये सबसे इम्पोर्टेंट टूल्स माना जाता है, इंटरैक्टिव फील्ड टूल। तो इंटरैक्टिव फील्ड टूल में आप किस तरह से बना सकते हो मैं बताता हूँ आपको। मान लो कि एक इलाइप्टिकल मुझे चाहिए, एक इलाइप्टिकल, तो मैं यहाँ से इलाइप्टिकल ले लेता हूँ। इलाइप्टिकल लेने के बाद फ्रेंड अगर आपको बोला जाएगा कि इसमें दो कलर भरना है तो टू मिक्स कलर कैसे किया जाए, तो सबसे लास्ट वाला टूल्स का यूज करना है और ऐसे खींचना है। तो अभी तो यहाँ पे फ्रेंड ब्लैक एंड व्हाइट दिखाई दे रहे हैं, तो आप इसको क्लिक करके अगर रेड कर लोगे तो रेड वाइट का मिक्स हो गया, और रेड की जगह पर इधर मुझे येलो करना है तो ये रेड येलो का मिक्स हो गया। तो आप ऐसे कुछ बना सकते हैं फ्रेंड। मान लो मुझे पूरा ब्लैक करना है और साइड में मुझे ग्रीन करना है या फिर थोड़ा सा वाइट करना है, तो ब्लैक और वाइट का मैं मिक्स बना सकता हूँ। और इस तरह से पूरा का पूरा जैसे जैसे खींचोगे कलर ये हल्का होता जाएगा। कितना आपको लेना है फ्रेंड आप ले सकते हो। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जिस टाइम आप यहाँ ब्रेजियर टूल्स का यूज कर रहे हो, मान लो मुझे यहाँ से यहाँ कुछ ऐसे खींचना है, ओके, फिर से मैं खींच लेता हूँ। बेजियर टूल्स का यूज करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है और फिर से यहाँ से क्लिक कर देना है। तो इसमें भी आप कलर भर सकते हो। कैसे भरना है वो देखो, सेव टूल का यूज करूंगा, यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा, टू कर्व का यूज करूंगा। तो मुझे मान लो ऐसे कुछ लेना है, यहाँ पे मैं कुछ ऐसे कर लेता हूँ। इसमें भी राइट क्लिक करना है, टू कर्व का यूज करना है, मुझे इस साइड कुछ चाहिए, ओके। और मुझे यहाँ पे फ्रेंड करना है कलर, तो मैं यहाँ पे कोई भी कलर ले सकता हूँ या फिर डायरेक्टली लास्ट वाले टूल्स का यूज करना है जिसका नाम इंटरैक्टिव फील्ड टूल है। तो आप इसको पकड़ के खींच दो और खींचने के बाद यहाँ पे क्या करना है आपको, दो अलग-अलग कलर चूज करना है, जैसे एक ब्लू एंड एक येलो। मैं यहाँ पे येलो ले लेता हूँ ब्लू येलो का मिक्स करने के बाद फ्रेंड इसके लाइन को यदि हटाने का है तो लाइन भी हटा सकते हो, कोई इशू नहीं है। ओके, मैं कुछ ऐसा बना लेता हूँ। और लास्ट वाले ऑप्शन आपको जो दिखाई दे रहे हैं ट्रांसफॉर्म का पोजीशन रोटेट, रोटेट को क्लिक करना है, 45 डिग्री लेना है और लास्ट वाले को क्लिक करके यहाँ पे अप्लाई टू डुप्लीकेट को क्लिक करना है। जो ही आप क्लिक करते जाओगे ये कुछ ऐसे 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 लास्ट में इस तरह का एक फ्लावर तैयार हो जाएगा। तो आप मिक्स कलर करके ले सकते हैं फ्रेंड, या फिर एक ही बार अगर डुप्लीकेट करना है, सॉरी एक ही बार सबको ग्रुप करना है तो आप यहाँ पे एक ऑप्शन है जो कि अरेंज का ग्रुप है। तो जो ही आप ग्रुप में जाओगे और यहाँ पे लास्ट वाले इंटरेक्टिव फील्ड टूल का यूज करोगे तो ये एक ही बार में ऐसे काम करेंगे। तो आपको किस टाइप से बनाने का फ्रेंड, किसे बढ़ाना है, किसे घटाना है, किसे कम करना है, किसे ज़्यादा करना है, तो सबका अलग-अलग जो दिखाई दे रहा है आप इस तरह का फ्लावर यूज करके कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो कितना बैलेंस करना है फ्रेंड आप यहाँ से देख लेना। मान लो मुझे इस टाइप से ही चाहिए तो मैं ऐसा, ऐसा ले सकता हूँ। तो बन गया ना सही से। और इसका अगर शैडो निकालने के लिए बोला जाएगा फ्रेंड तो शैडो के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि शैडो कैसे निकलेगा। ये वाला टूल्स का यूज करना है जिसे ड्रॉप शैडो बोलते हैं। आपको किसी एक नोट पे क्लिक करना है और अंदर की ओर, अंदर की ओर, अंदर की ओर ऐसे खींचना है। जो ही आप खींचते हो तो देखो अंदर की ओर एक शैडो तैयार हो गया। और शैडो का कलर अगर आपको चेंज करने के लिए बोला जाएगा तो जैसे मान लो कि मुझे इस तरह का रेड शैडो चाहिए, मुझे येलो शैडो चाहिए, या फिर मुझे पूरा का पूरा ब्लू चाहिए या ब्लैक चाहिए, तो आप इस तरह का शैडो बना सकते हैं फ्रेंड। आई होप फ्रेंड ये टूल्स के बारे में आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अगर ये आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.